तो चले स्टार्ट करते हैं अपना रेश्टरेंट स्टाइल पीज़ा बनाना तो सबसे पहले मैंने एक बॉल में 400-500 ग्राम के आसपास मैदा ले लिया है पानी आप कह सकते हैं जाद करंड नहीं है तो इसमें हम एक मिला लिंगे मखण एक चममच हम इसट यारी mint के घमीर मिला लेंगे 120 लएन तो अच्छे से मिला लेंगे और पांच मिनिट के लिए हम येस्ट को एक्टिवेट होने देंगे फिर मैं आपसे मिलता हूं तो चलिए गाइस जो यह हमारा येस्ट का मिक्सचर है इसे मिला देते हैं अपने फ्लावर में यह मैंने 200 ml का असपास पाने लिया था और आप अच्छे से मिला ले इस पूरे मि हमारा इसका आटे का ग्लूटिन हो ग्लूटिन रिलीज होगा और अच्छे सा हमारा जो यह मैंदा बनेगा पूरा फिक्षर पेलेगा ठीक है जी तो अब मिलते हैं दो गंटे बाद धककर इसे रोम टेंपरिचर पर छोड़ दे फिर मैं आपसे मिलता हूं हां जी गाइस त देखिए मैंने अपनी पीज़ा ले लिया है और इसमें मैं अपना इडो रख दूँगा और हलके हलके हाथ से इस तरीके से मैं पूरे बोगो फैला लूँगा दोनों हाथो से ठीक है इसे पुरे को फैला कर मैं आपसे मिलता हूं है हां जी गाइस तो मैंने अपने पूरे आप उसको डो को आला लिया है अपनी पीजा ट्रे पर और इस मुकाम पर आकर ये मैं हॉममेड पीजा सॉस इस पर डाल दूँगा देकर असल खेल जो पीजा का टेस्ट है वो पीजा सॉस में होता है तो आप अच्छे से में भरकर अच्छे से डालूँगा धाला खिंग है अ वाल आप ले लीजेगा ठीक है जी मैं थोड़ा सा और डाल देता हूं इस पर सौस और इस तरीके से सौस फैला कर मैं है क्योंकि चिकन टिकका पीज़ा ही बन रहा है तो चिकन में ये होमेड चिकन टिकका है तो ये डाल लेंगे अच्छी सी क्वांटिटीटी में आप डाले ये हाप डन है फुल कुकनी है ठीक है जी इंवली स्प्रेड कर लीजेगा चीज ये मोजरेला चीज है मेरे पास ये मैं लगबख सो ग्राम के आसपास में चीज डाल रहा हूं और ओपर से ये में थोड़े से प्यास डाल दूँगा तो देखें गाईस कितना प्यारा हमारा पीज़ा भी से लग रहा है और अब मिलते हैं अवन पर हां जी गाईस तो हमने अवन प्री हीट कर लिया है और कन्वेक्शन मोड पे बनेटी करके टाइम लगा देगे अपना 20 से 25 मिनट में ये हो जाएगा तो चलिए अब अपने पीज़े को रखने का टाइम आ गया है स्टार्ट कर दें और अब मैं मिलता हूं 20 से 25 मिनट बाद आप से हां जी गाईस तो ये मेरा जो पीज़ा है पूरे 22 मिनट में पका है और देख लीजे कितना प्यारा लग रहा है तो चलिए अब मिलते हैं टे टेस्टिंग और मैं दिखाता हूं एक स्लाइस आपको इतना मज़े का यह लग रहा है देखिए प्रॉपर यह हमारा जो है पकाव आड़ो भी और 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 चली फ्लेक्स मैंने अल्रेडी इस पर डाल लिया क्योंकि सबर आज मेरे से नहीं हो रहा था तो चली देखते हैं च अब सूपर अब अब देखिए मैं टिक के प्रीस तोड़के दिखाता हूं अब प्रॉपर कुक है अंदर से देखिए अब तो गाइस बड़ा मज़े का मज़ेदार आज हमारा चिकन टिक का पीज़ा बना है तो आपको एक चीज का विशेश का धियान रखना है जो आपके सॉस की क्वालिटी है वह अच्छे क्वालिटी का होना चाहिए इसमें टमाटर जादा हो तो बड़ी जिल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में उससे पहले चैनल को लाइक करे शेयर करे कमेंट करे सब्सक्राइब करे यह आपका चैनल है आपके भाई का चैनल झाल गचल